ये टाइपिंग टेस्ट आप लोगों का रहेगा, इसको आप लोगों को कंप्लीट करना होगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं क्राइटेरिया टाइपिंग टेस्ट एक मिनट का टेस्ट रहेगा। यहाँ पे आप लोगों को ऊपर जो लिखा गया है इसी चीज को आप यहाँ पे नीचे इस जगह पे टाइप करेंगे। सिंपल ये टाइपिंग टेस्ट आप लोगों का रहेगा इस वर्क को कंप्लीट करने के लिए। कंप्लीट करने के लिए अब देखिए एक मिनट का टाइम आप लोगों को दिया गया है, यहाँ पे आना है। अब आप लोगों को यहाँ से लिखना स्टार्ट करना होगा, जो लिखा गया है ऊपर उसी चीज को आप लोगों को यहाँ पे टाइप करेंगे। Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं yawan Dhakal. आज मैं आप लोगों को एक ऐसा डाटा एंट्री वर्क के बारे में बताऊंगा। अगर आप data entry work करके पैसा अर्न करना चाहते हैं तो आप लोगों को ये वीडियो को पूरा देखना होगा, क्योंकि जो मैंने कल आप लोगों को दिखाया था medical data entry work के बारे में, जैसे आप वहां पे अप्लाई कंप्लीट करेंगे उसके बाद उसके 12 से 24 घंटे के बाद आपके पास एक मेल चला आएगा, वहां पे आप लोगों को पूरी इंफॉर्मेशन दे दिया जाएगा और आप लोगों को असेसमेंट टेस्ट रहेगा, क्योंकि इस टेस्ट को कंप्लीट करने के बाद ही आपको यहाँ पे वर्क मिलेगा। तो मैं आज आप लोगों को पूरी टेस्ट की जानकारी आप लोगों को देने वाला हूं। यहाँ पे आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट से लेकर हर तरह का टेस्ट आप लोगों का यहाँ पे होगा। तो एक एक स्टेप मैं आप लोगों को बताऊंगा किस तरीके से आप यहाँ पे टेस्ट को कंप्लीट करेंगे, क्या सिस्टम है और कैसे आप लोगों को यहाँ पे वर्क मिलेगा और सैलरी कितना होगा, ये पूरी जानकारी मैं आप लोगों को दूंगा। एक एक स्टेप आप लोगों को बताऊंगा, तो बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को देखिएगा, एक एक स्टेप आप लोगों को जानना जरूरी है। तो कल आ, मैंने आप लोगों को एक medical data entry work के बारे में बताया था, उस पर आप लोगों को अप्लाई करने के लिए पूरे स्टेप मैंने आप लोगों को बता दिया था। तो जब आप यहाँ पे पूरा एप्लीकेशन को कंप्लीट करेंगे तब आपके पास एक मेल चला आएगा। देखिएगा उस मेल में क्या है। अब जैसे आप एप्लीकेशन को कंप्लीट करते हैं उसके 12 से 24 यानी कि 12 टू 24 आवर्स के बाद आपके पास इस तरह का मेल चला आएगा। दे, देखिएगा आप लोग, new medical pre employment test invite data entry specialist बोल के आप लोगों को एक मेल चला आएगा। अब आप लोगों को this email has been sent by the HR team, HR team के तरफ से आया हुआ ये मेल है। अब आप लोगों को यहां पे आना है। Thank you for your interest in Nao Medical and congratulation making it to the next step in our hiring process. अब आप लोगों को यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में जाना होगा। यहाँ पे आप लोगों को एक असेसमेंट रहेगा, take about to thirty minutes to complete, तीस मिनट लगेगा इसको कंप्लीट करने के लिए। Once you begin the assessment it cannot be restarted or stopped. जब स्टार्ट करेंगे इसको बंद नहीं करना है। You cannot skip questions, questions को स्किप नहीं करना है। Assessment result are not shared with candidates, candidates के साथ जो रिजल्ट रहेंगे उसको शेयर नहीं करना है। और आप लोग जैसे इस ईमेल को, जिस दिन आपको इस ईमेल को मिलेगा उस दिन के सात दिन के अंदर आप लोगों को इस असेसमेंट को कंप्लीट करना होगा, नहीं तो ये लिंक एक्सपायर हो जाएगा। तो कॉग्निटिव असेसमेंट रहेगा 20 मिनट का, इसका 40 क्वेश्चंस रहेगा और 20 मिनट का टाइम रहेगा। एक don't spend too much time on any one question, किसी एक क्वेश्चन पे आपको ज्यादा टाइम नहीं देना है। अब उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे आना है और आप लोगों को ये एक लिंक दिखाई देगा, यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग data entry virtual assistant assessment आप लोगों को दिखाई देगा। तो अब सिंपल आप लोगों को यहाँ पे ऐसे क्लिक करेंगे तो nao medical, you have been invited to take assessment, this gives you the opportunity to demonstrate your abilities. तो आप लोगों को यहाँ पे मौका दिया जाएगा कि आपका जो एबिलिटीज है उसको शो करने का। तो press continue below to get started. अब आपको यहाँ पे आना है और कंटिन्यू के बटन पे सिंपल आप ऐसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिएगा, we recommend using Chrome, Firefox और Safari to complete this test event. ठीक है, इसको आप कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। सबसे पहले अब आप लोगों को यहाँ पे अपनी इंफॉर्मेशन को वेरीफाई कराना होगा। First name, last name, email address, location, ये सब कुछ लिखेंगे और ईयर बर्थ लिखेंगे, gender, education, first language, which industry based describe your current और मोस्ट रिसेंट जॉब, तो उसके बारे में आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और I accept के बटन पे क्लिक करके कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। पर आप लोगों को दिखाई देगा वर्क प्लेस इनसाइट है, ये यहाँ पे आना है और कंटिन्यू में आपको फिर से क्लिक कर देना होगा। योर इवेंट आईडी, अब आप लोगों को यहाँ पे एक इवेंट आईडी आप लोगों को दिया जाएगा। Record your event ID before proceeding, तो आप लोगों को इस इवेंट आईडी को रिकॉर्ड करके रखना है। यहाँ पे आप लोगों को एक आईडी मिलेगा, ध्यान से देखिएगा, इस आईडी को इवेंट आईडी है ये, इस आईडी को आप लोगों को यहाँ पे रिकॉर्ड करके रखना होगा। अगर कहीं पे बीच में आप जाकर असेसमेंट देते वक्त कहीं पे स्टॉप हो जाता है, कोई प्रॉब्लम हो जाता है, तो आप इवेंट आईडी के माध्यम से उसको कंटिन्यू भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब आप लोगों को email me my event ID, अब इनको आप लोगों को ईमेल करना होगा इस इवेंट आईडी को। यहाँ पे सिंपल आप लोगों को कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। तो अब आप यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे आते ही आप लोगों को देखिएगा, today you will be completing the following. Aptitude assessment रहेगा 15 मिनट का, पर्सनालिटी असेसमेंट रहेगा 10 मिनट का, computer literacy and internet knowledge test रहेगा 13 मिनट का, टाइपिंग टेस्ट रहेगा 1 मिनट का और एक्सेल 2016 का रहेगा 10 मिनट्स का। अब आप लोगों को कंटिन्यू इस चीज को करना होगा। सबसे पहले एप्टीट्यूड असेसमेंट रहेगा, यहां पे ध्यान से देखिएगा, इसको आपको यहां पे कंटिन्यू का बटन दिखेगा, कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। अब कंटिन्यू में क्लिक करना होगा। जैसे हम कंटिन्यू में क्लिक करेंगे, आप यहां पे देख सकते हैं आप लोगों को एप्टीट्यूड असेसमेंट के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन दे दिया गया है। Answer each question carefully but do not spend too much time on any one question. किसी एक क्वेश्चन में आपको ज्यादा समय बर्बाद नहीं करना है। तो अब आप लोगों को you you will receive one point for each correct answer. प्रत्येक करेक्ट आंसर के लिए आप लोगों को एक पॉइंट अर्न होगा। No points are deducted for incorrect answer. Incorrect answer के लिए कोई पॉइंट डिडक्ट नहीं होगा। तो अब आप लोगों को कंटिन्यू का बटन दिखेगा, इस पर सिंपल कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब आप लोगों को aptitude assessment 15 minute to complete the assessment, 15 minute रहेगा, 50 क्वेश्चंस रहेगा। ठीक है, अब कंटिन्यू आप लोगों को करना होगा, यहां पे आना है और बिगिन टेस्ट का बटन दिखेगा, सिंपल यहां पे क्लिक करेंगे। यहां पे क्लिक करते ही अब देखिए क्वेश्चन स्टार्ट हो चुका है। 15 मिनट का टाइम आप लोगों को मिलेगा। यहां पे आप लोगों को सिंपल आंसर देना होगा। If a team of workers can assemble 12 computers per hour, how many computers can they assemble in 4 hours? 4 घंटे में कितने कंप्यूटर को वो लोग कर सकते हैं? तो 48 होगा आंसर, तो 48 को सबमिट आंसर पे क्लिक करेंगे। Which of the following is the largest value, इनमें से सबसे ज्यादा वैल्यू आ, कौन सा है इस चीज को आप लोगों को यहाँ पे समझना होगा। ये देखिएगा, करेंगे सबमिट आंसर, सबमिट आंसर। अब मैं इसको कंप्लीट करके आप लोगों को आगे की जानकारी दूंगा। तो मैं लास्ट क्वेश्चन में आ चुका हूं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 49 50 दिखाई दे रहा है, लास्ट क्वेश्चन है, इसको मुझे यहाँ पे आंसर देना होगा। ऐसे करके मैं यहाँ पे सबमिट आंसर पे क्लिक कर दूंगा। अब देखिएगा इस तरीके से आप लोगों को 50 बाई 50 ये लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ चुका है। तो मैं एक सेलेक्ट करके सबमिट आंसर पे क्लिक करूंगा। अब देखिए मेरा answer submit, continue to next test. अब मेरे पास फिर दूसरा टेस्ट रहेगा, तो कंटिन्यू टू नेक्स्ट टेस्ट पे मुझे कंप्लीट करना होगा। एप्टीट्यूड असेसमेंट मेरा ये कंप्लीट हो चुका है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। अब रहेगा मेरा पर्सनालिटी असेसमेंट, 10 मिनट का रहेगा, इसको भी मुझे इसको क्लिक कर देना होगा और नीचे आना है, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इस, इसको क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू दिखेगा, इस पे हमको क्लिक कर देना होगा और बिगिन टेस्ट पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप लोगों को खाली 10 मिनट का टाइम दिया जाएगा, 28 क्वेश्चन रहेगा, सही तरीके से आप लोगों को देना होगा आंसर। यहाँ पे आना है, यहाँ पे आने के बाद आप लोगों को कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। देखिए नंबर 2 आ चुका है। इस तरीके से आपको यहाँ पे देना होगा। आ, मैं कंप्लीट करने के बाद आ, आपको आगे के वीडियो दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन पे आ चुका हूं। अब मुझे यहाँ पे आंसर देना होगा, 5 क्वेश्चंस रहेंगे, इनका मुझे इस तरीके से आंसर देना है और कंटिन्यू के बटन पे मुझे क्लिक करना होगा। यहाँ पे देखिए सभी को सेलेक्ट करना होगा और कंटिन्यू में मुझे क्लिक करना होगा। अब ये लास्ट क्वेश्चन मेरे पास आ चुका है, देखिएगा ऐसे करेंगे और कंटिन्यू में मुझे क्लिक कर देना होगा। You have completed the this part. अब कंटिन्यू टू नेक्स्ट टेस्ट। अब मुझे फिर से दूसरा टेस्ट देना है, इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब आप लोगों को देखिए दो कंप्लीट हो चुका है, computer literacy and internet knowledge. अब इसके लिए 13 मिनट का रहेगा, इसको क्लिक करेंगे और नीचे आना है, कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। तो computer literacy and internet knowledge test अब आपको देना होगा। यहाँ पे आना है, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, फिर से कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्टार्ट सबमिशन का बटन दिखाई देगा। अब आप लोगों को स्टार्ट सबमिशन में इसे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आना है ओपन द लेटर डॉक. यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, इस तरीके से आपको यहाँ पे कंप्लीट करना होगा। ये जो भी आप करेंगे डेस्कटॉप साइड में ही इसको कंप्लीट करना होगा इस चीज। तो ये कंप्लीट करने के बाद आप लोगों को कंटिन्यू का बटन दिखेगा, इस कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे 10 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इसका आंसर देना होगा। जो भी आप लोगों का आंसर है उसको आप लोग सिंपल करेंगे, सबमिट आंसर पे क्लिक करेंगे। इस तरीके से आपको क्वेश्चंस पूछा जाएगा, इसको आंसर देना होगा। अब आएगा continue to the next test में हम ऐसे क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे देखिए थर्ड भी कंप्लीट हो चुका है। अब टाइपिंग टेस्ट रहेगा, एक ही मिनट का टेस्ट रहेगा, इसको आप सिंपल कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। करने के बाद अब आप लोगों को फिर से यहाँ पे कंटिन्यू है, ये टाइपिंग टेस्ट आप लोगों को रहेगा, सही तरीके से टाइपिंग टेस्ट दीजिएगा, इसको क्लिक करेंगे। बिगिन टेस्ट का बटन दिखेगा, इस पे सिंपल क्लिक करेंगे। अब देखिए ये टाइपिंग टेस्ट आप लोगों का रहेगा, इसको आप लोगों को कंप्लीट करना होगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं क्राइटेरिया टाइपिंग टेस्ट एक मिनट का टेस्ट रहेगा। यहाँ पे आप लोगों को ऊपर जो आ, लिखा गया है इसी चीज को आप यहाँ पे नीचे इस जगह पे टाइप करेंगे। सिंपल ये टाइपिंग टेस्ट आप लोगों का रहेगा इस वर्क को कंप्लीट करने के लिए। तो टाइपिंग टेस्ट भी आपका कंप्लीट हो चुका है। अब continue to the next test पे क्लिक करेंगे। फिर से अब आप लोगों को यहाँ पे लास्ट बचा हुआ है 10 मिनट का एक टेस्ट रहेगा एक्सेल 2016, तो कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे।
आ, इसको फिर से कंटिन्यू में क्लिक करेंगे और बिगिन टेस्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो क्वेश्चंस रहेंगे इनके आप लोगों को सही आंसर देने होंगे। तो 10 मिनट का टाइम आप लोगों को दिया जाएगा, उस 10 मिनट में 20 क्वेश्चंस का आंसर आप लोगों को देना होगा। अब यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन है मेरे पास, देखिए 20 20 हो चुका है, लास्ट क्वेश्चन मेरे पास है, इसको सेलेक्ट करके सबमिट आंसर पे मैं क्लिक करूंगा। जैसे मैं इसको कंप्लीट करूंगा, देखिए अब आ चुका है overall thank you, you have completed the event and no further action is required. मेरा ये टेस्ट कंप्लीट हो चुका है। कैसा लगा, एक्सीलेंट पे क्लिक करूंगा और सबमिट के बटन पे क्लिक करना होगा। Thank you for your feedback, you have completed your event and no further action is required. तो मेरा यहाँ पे टेस्ट कंप्लीट हो चुका है।
तो इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पे ये जो असेसमेंट रहेगा इसको कंप्लीट करना होगा, ध्यान से करना होगा आप लोगों को। अगर computer है तो उसमें कर सकते हैं, अगर मोबाइल में अगर आप करना चाहते हैं तो आप लोगों को डेस्कटॉप मोड को ऑन करके ही आप लोगों को इस टेस्ट को कंप्लीट करना होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.